ISI का मारखोर वाला लोगो किस पाकिस्तानी ने बनाया आप भी जानिए इस वीडियो में दुनिया की नमबर वन एजनसियों में से एक पाकिस्तान की खूफिया एजनसी Inter-Services Intelligence यानि ISI के लिए 2014 में मारखोर वाला लोगो मतारिफ करवाया गया इससे कबल वुपाक आर्मी के ब्रेंड लोगो पर ही ऑपरेशनल थी नया लोगो मुल्क के मारूफ क्रियेटिव डिजाइनर शहजाद नवाज ने बनाया जिसके जिम्में पूरी दुनिया से नैशनल सिक्योरिटी से मतलिक मालूमात इकट्टी करना और इसका तज्जिया है ये एजनसी DGISI और हकूमत पाकिस्तान को रिपोर्ट करती है लाहोर में मुनकित की जाने वाली एड़टाइजिंग की कॉन्फरंस एड एशिया में गुफ्तगू करते हुए मुल्क के मारूफ क्रियेटिव डिजाइनर और ISI के नए लोगो के खालिक शहजाद नवाज ने बताया जैनरल के आनियो जैनरल रहील शरीफ के दोर में पाक फोज अपना इमेज बेहतर करने पर काम कर रही थी और इस सिलसले में मुझे भी जिमेदारी सोपी गई आज कल फिफ जनरेशन वारफियर बेहद अहम है मुझे जिमेदारी मिली तो मैंने मारखोर का इंतखाब किया क्यूंके ये पाकिस्तान का कौमी जानवर है और जहरीले समझे जाने वाले सांपों को भी निगल जाता है मारखोर के मादूम होने का खत्रा है लेकिन इसने नए माहूल को नहीं अपनाया जो इसके पुर अजम और क्मिटिड होने का वाज़े इजहार है इसे मौत कबूल है लेकिन अपने माहूल और अपने खांदानों इलाके पर किसी समझोते पर तयार नहीं होता नोजवान नसल के बहुत कम अफराद को ये बात मालूम होगी कि लवज मारखोर का लवजी मतलब क्या है लवज मार का मतलब सांप और खोर का मतलब खाने वाला है सांप को खतरनाक इनसान और इनसानी मौाशरे का दुश्मन और बुरे मुस्तक्बिल की इलामत समझा जाता है तो मारखोर को यूं समझें कि दुश्मन को खा जाने वाला मारखोर बुनियादी तोर पर जंगली बकरी की सबसे बड़ी किसम है जो ज्यादा तर पाकिस्तान के शिमाली इलाकों बिल खसूस चितराल और हुन्जा के इलाकों में पाई जाती है इसकी घिजा जंगली जड़ी बुटियां और जंगली सांप है सांपों को बिलों से निकालने में मारखोर अपना सानी नहीं रखता पाकिस्तान के इलावा ये जानवर अफगानिस्तान, ताजिकस्तान, कश्मिर और उस्बिकस्तान के भी मखसूस इलाकों में पाया जाता है I.S.I. के लोगों के लिए मारखोर के इंतखाब की भी यही दो वज़े हैं एक पाकिस्तान का कौमी जानवर, दूसरा दुश्मन को बे नकाब करना, पकरना या मार कर खतम कर देना है ISI भी दुश्मन से घबराने के बज़ाए इसका पीछा करती है और इसको अपनी गृफ्त में लेकर नियूटरलाइज करती है ISI ने हमेशा दुश्मन को धूल चटाई है मजीद इस तरह की वीडियोज हासिल करने के लिए आप हमारा पेज डेली पाकिस्तान विलाए कीजिए अपने मेजमान यासर शामी को इजाज़त दीजिए अलाहाफिस